Hello students, hello guys, welcome to my youtube channel commerce classes by vishal sir. आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। बच्चों, क्लास ट्वेल्थ आज हम पढ़ेंगे चैप्टर सेवन कह लीजिए, कुछ में चैप्टर एट है वो कह लीजिए, accounting for share capital या इशू ऑफ share, ये वाला चैप्टर हमारा चल रहा है। और इसमें भी आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक में बात करेंगे, ये है अंडर एंड ओवर Subscription. और आज की जो वीडियो है वो under Subscription पे होने वाली है, तो उसके बारे में हम बात करेंगे under Subscription और ओवर Subscription पे भी मैंने एक अलग वीडियो बनाई है, वो भी आप जरूर देखना, सारे कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। देखिए थोड़ा सा पढ़ते हैं इसके बारे में। एक company issues shares to the general public for subscription. Company हमेशा क्या करती है, कॉमन पब्लिक को अपने share ऑफर करके उनको कहती है, अट्रैक्ट करती है, ऑफर करती है कि आप हमारी कंपनी में पैसा लगाइए, हमारी कंपनी के share खरीदिए, ठीक है। It receives application along with the application money so that it can be allowed the share to the applicants. और इसका ये रूल होता है कि मैं आपको बता रहा था, कंपनी कभी भी सारे पैसे एक साथ नहीं लेती, एप्लीकेशन पे पैसे लेती है सबसे पहले। जो भी कंपनी में अप्लाई करता है वो एप्लीकेशन पे मनी भेजता है, फिर कंपनी उस हिसाब से उसे अलॉट करती है, फिर first call, second call, final call, जैसा भी कंपनी की चाहती है वैसी कंपनी कॉल करती है, ठीक है। ये इसके लिए मैंने ऑलरेडी दो सेपरेट वीडियो स्टार्टिंग में बेसिक पे बनाई थी, अगर आपने वो नहीं देखी है तो आप उनको देखना, वो कॉन्सेप्ट भी अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो कंपनी क्या करती है, एप्लीकेशन मनी पे कुछ पैसा रिसीव करती है, जो भी एप्लीकेंट अप्लाई करते हैं कंपनी में अप्लाई करते हैं, एप्लीकेशन मनी के साथ पैसा भेजते हैं। It may hardly happen that it receives the application equal to the number of share issued. तो ये कई बार बहुत मुश्किल से हो पाता है कि मान लीजिए कंपनी ने एक लाख शेयर्स के लिए अप्लाई किया at the rate of ten each, और कंपनी को सारे के सारे ऐसे ही बिक जाएं। कई बार ये कम हो जाता है, कई बार ये ज़्यादा हो जाता है। आपने एक लाख के लिए अप्लाई किया लेकिन पब्लिक ने अप्लाई किया एट्टी के या नाइन्टी के, अस्सी हज़ार शेयर्स के लिए या नब्बे हज़ार शेयर्स के लिए अप्लाई किया, तो फिर ये वाला केस होता है, ये under Subscription का होता है। Thus there may be either under subscription और ओवर Subscription दोनों हो सकता है। आज की वीडियो हम under Subscription के बारे में बात करेंगे, ठीक। और ओवर Subscription मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है, अगर आपने वो नहीं देखी है तो उसका लिंक वीडियो के एंड में मिल जाएगा, आप उसको देखिए, आपको वो कॉन्सेप्ट भी अच्छे से क्लियर होगा। तो आज हम बात करते हैं under Subscription of share की, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो company offer share to the public inviting applicant for their subscription. Company हमेशा पब्लिक को जो भी ऑफर करती है वो Subscription के लिए करती है ताकि वो share खरीदें। When the number of share applied for by the public is less than the number of share issued by the company, जितना कंपनी ने ऑफर किया, इशू किया, अगर उससे कम share हमें मिल रहे हैं, पब्लिक उससे कम के लिए अप्लाई कर रही है, तो ये कंडीशन कहलाती है under subscription of share. It is the situation of under subscription. जैसे मैं आपको एग्जांपल दे रहा था, मान लीजिए कि वन लाख share के लिए वन लाख share के लिए इशूड करा किसी कंपनी ने at the rate of ten rupees each, ठीक है, लेकिन कंपनी को एप्लीकेशन मिली, अ, नाइन्टी थाउजेंड शेयर्स की, नाइन्टी थाउजेंड शेयर्स की या एटी थाउजेंड शेयर्स की। तो ये कौन सा कंडीशन है? हमने कॉमन पब्लिक को एक लाख के लिए ऑफर किया, इशू करा, लेकिन हमें एप्लीकेशन मिली सिर्फ नब्बे हज़ार की, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा? ऐसी कंडीशन में ये माना जाएगा ये under subscription का केस है, और इसमें क्योंकि नब्बे हज़ार है तो कंपनी सारा का सारा क्वेश्चन नब्बे हज़ार से ही होएगा, under subscription जितना अंडर सब्सक्राइब्ड अमाउंट होता है उससे ही होएगा। लेकिन थोड़ा सा और पढ़ते हैं इसके बारे में। Generally a company that is newly set up does not have a good reputation in the market receives under subscription. Mostly जिन कंपनियों की अच्छी रेपुटेशन नहीं होती, आपकी मान लीजिए नई कंपनी है, आपकी गुडविल मार्केट की बहुत अच्छी नहीं है, लोग आपको नहीं जानते हैं, तो हो सकता है कि जितने आप ऑफर कर रहे हैं शेयर्स उतनी एप्लीकेशन रिसीव ना कर पाएँ, उससे कम कर पाएँ, तो वो केस कहलाता है under subscription का। Usually such companies opt for underwriting of shares. तो ये अंडरराइटिंग ऑफ शेयर्स ऑप्ट करती हैं। अंडरराइटिंग ऑफ शेयर्स का मतलब कुछ अंडरराइटर्स होते हैं, वो हमारी कंपनी के शेयर्स खरीदते हैं और हमें पैसा दे देते हैं और बदले में अपना कमीशन लेते हैं, अंडरराइटिंग कमीशन। हमें बेनिफिट होता है, हमें अपने शेयर्स के पैसे मिल जाते हैं, हमें बाहर कॉमन पब्लिक को जो बेचने वाली कंडीशन है वो टेंशन नहीं होती। तो ये under subscription वाला केस होता है। However if the company receiving under subscription receives the minimum subscription it can allot the share which is receives the application. अगर कोई कंपनी का under subscription होता है लेकिन उसका मिनिमम Subscription पूरा हो जाता है तो वो share ऐसे अलॉट कर सकती है अंडर सब्सक्राइब। आइए एक numerical की हेल्प से under subscription के कॉन्सेप्ट को क्लियर करने की कोशिश करते हैं। आपको बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, ध्यान से देखिए। ये एक क्वेश्चन है, Bharat limited was incorporated with a capital of rupees. अब यहाँ पर थोड़ी सी प्रिंटिंग मिस्टेक है, ये जो जीरो है लास्ट वाली, ये वाली जीरो नहीं है। इट मीन्स वो कह रहा है भारत लिमिटेड रजिस्टर्ड थी, इनकॉर्पोरेटेड थी ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से टेन रुपीज़ ईच। तो कहने का मतलब ये हो गया ट्वेंटी थाउजेंड तो रुपीज़ थे और रुपीज़ टेन ईच एक share था। आप इसको इससे डिवाइड कर देंगे तो नंबर ऑफ share आ जाएंगे। इस मतलब इस कंपनी के टू थाउजेंड शेयर्स थे। तो ये बता भी रहा गया कि टू थाउजेंड शेयर्स वर ऑफर्ड, यही ऑफर्ड किए गए शेयर्स Subscription के लिए, and out of this eighteen hundred share were applied and allotted. Company ने टू थाउजेंड share ऑफर्ड करे या इशूड करे, जिसमें से सिर्फ एटीन हंड्रेड की एप्लीकेशन रिसीव हुई। तो इस मीन्स लेस की हुई जितने कंपनी ने इशू करे। और यही केस under subscription का कहलाता है कि हमने तो दो हज़ार के लिए कॉमन पब्लिक को ऑफर्ड किया या इशूड किए, लेकिन पब्लिक ने अप्लाई किया सिर्फ एटीन हंड्रेड share के लिए। यही केस कॉन्सेप्ट जो टू थाउजेंड से लेस का है, इसको ही हम under subscription का कॉन्सेप्ट कहते हैं। और यही share अप्लाइड अलॉटेड हो गए। आगे बता रहा है कि तीन रुपये एप्लीकेशन पे इंक्लूडिंग वन रुपये प्रीमियम हमें मिल गए, फोर रुपीज़ अलॉटमेंट पे मिल गए जिसमें एक रुपये प्रीमियम का था, और टू रुपीज़ फर्स्ट कॉल पे और three rupees first and final call पे। इसमें जो सेकेंड कॉल है वो ही फाइनल कॉल है। और all the money were received, सारा का सारा पैसा मिल गया। Give journal entry necessary and show share capital in the balance sheet. तो share capital in the balance sheet वाला कॉन्सेप्ट हम अभी नहीं पढ़ रहे हैं, इसे हम बाद में डिस्कस करेंगे। आप इस क्वेश्चन को देखिए, ये इसकी समरी है, ये रहा इसका सॉल्यूशन कि ऑथराइज capital कितनी थी यहाँ ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ की थी और टेन रुपीज़ ईच था। मैं आपको बता रहा था अभी पीछे कि ट्वेंटी थाउजेंड जो रुपीज़ आ रहे थे, जब उसको टेन से डिवाइड करेंगे हम तो ये आपका कितना हो जाएगा two thousand. Two thousand share issued करें, ये रहे टू थाउजेंड इशूड capital, यहाँ टू थाउजेंड थी at the rate of ten each, ये बता रहा था आपको। और जिसमें से पब्लिक ने अप्लाई किया एटीन हंड्रेड के लिए, सारे के सारे के नहीं, जिस हमने ऑफर करे टू थाउजेंड, एप्लीकेशन मिली सिर्फ एटीन हंड्रेड की, तो ये कम वाला जो केस है ये ही under subscription का होता है और ये भी at the rate of rupees ten each माना जाएगा। और इसमें पेमेंट हिसाब से है, एप्लीकेशन पे तीन रुपये, अलॉटमेंट पे चार रुपये, जिसमें एक एक रुपये प्रीमियम का भी शामिल है, फर्स्ट कॉल पे दो रुपये, फाइनल कॉल पे तीन रुपये, टोटल जोड़ेंगे बारह रुपये, ये विद प्रीमियम है क्योंकि दो रुपये प्रीमियम के एक्स्ट्रा थे और दो रुपये प्रीमियम के थे, तो दस रुपये share capital, बारह रुपये टोटल हो गए, दस वाला share बारह में बिका और दो रुपये इसमें प्रीमियम के हैं। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, इसका सोल्यूशन देखिए, ध्यान से देखिए, ये रहा। तो सबसे पहले हम क्या एंट्री बनाएंगे, bank account debit to share application, share application account debit to share capital. Eighteen hundred से ही सारा क्वेश्चन होएगा, तो एटीन हंड्रेड इंटू पहला जो था हमारा कितना था, अ, पीछे देखिए एक बार देखते हैं, एटीन हंड्रेड ये तीन रुपये के हिसाब से था, तीन रुपये की एटीन हंड्रेड से मल्टीप्लाई होएगी और टू रुपये share capital के, वन रुपये सिक्योरिटी प्रीमियम के। तो क्या एंट्री बनेगी, bank account debit to share application, share application account debit to share capital. Eighteen hundred shares पे तीन रुपये आपको रिसीव हो गया एप्लीकेशन बनी, तो फिफ्टी फोर हंड्रेड यहाँ आया, ऐसे ही यहाँ आएगा एटीन हंड्रेड शेयर्स पे तीन रुपये तो आपको रिसीव हो गए, और फिर क्या रहा है वो एटीन हंड्रेड शेयर्स पे टू रुपीज़ share capital के थे, तो एटीन टू थर्टी सिक्स यहाँ आएगा, ये फिफ्टी फोर सेम यहाँ आएगा। और सिक्योरिटी प्रीमियम था एटीन हंड्रेड शेयर्स पे वन रुपी सिक्योरिटी प्रीमियम भी था, जो कि बिना बैंक की एंट्री में हमेशा क्रेडिट होता है। अगर सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व के बारे में बहुत अच्छे से डिटेल नॉलेज चाहिए तो मैंने एक सेपरेट वीडियो इस पर बनाई है, अगर आपने वो नहीं देखी है तो उसको आप देखिए, क्योंकि इसका कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका फंड और जो भी पैसा इकट्ठा होता है सिक्योरिटी प्रीमियम का, वो हम यूटिलाइज करते हैं कुछ स्पेशल पर्पज़ के लिए, वो उस वीडियो मैंने डिटेल से बताया है। अगर आपने नहीं देखी है इसका लिंक मैं वीडियो के एंड में दे दूंगा या आई बटन में मिल जाएगा, तो आप उसको ज़रूर देखें। तो यहाँ एटीन हंड्रेड आएंगे तो fifty four hundred, eighteen to the thirty six hundred और एट हंड्रेड, इस तरह से ही तीनों एंट्रियाँ होंगी। हमेशा एप्लीकेशन पे पहली एंट्री बैंक अमाउंट से होती है, क्योंकि उसका रूल है जो भी अप्लाई करेगा हमारी कंपनी में वो पैसे भेजेगा, ठीक है। फिर अलॉटमेंट की एंट्री करेंगे, अलॉटमेंट पे कितना ध्यान से देखिए, तीन चार रुपये अलॉटमेंट पे है, तीन रुपये share capital के, एक रुपये सिक्योरिटी प्रीमियम के, ये भी एट हंड्रेड, सारा का सारा क्वेश्चन ही एट हंड्रेड से होगा, एटीन हंड्रेड से सॉरी। तो ध्यान से देखिए अलॉटमेंट पे क्या एंट्री बनेगी, number third entry, share allotment account debit to share capital to security premium. हमेशा ध्यान रखना आप, आप हमेशा एक बात ध्यान रखना कि हमेशा सिक्योरिटी प्रीमियम की जो एंट्री होती है वो हमेशा बिना बैंक वाली एंट्री में क्रेडिट होती है। सिक्योरिटी प्रीमियम हमारा फ़ायदा होता है, फ़ायदा हमेशा क्रेडिट होता है।
और यहाँ पर कितने रुपए था, 1800 share से सारी का सारा क्वेश्चन ही 1800 से हुआ, क्योंकि under subscription का क्वेश्चन है, 2000 तक हम पहुँच ही नहीं पाए, तो जितना पब्लिक ने अप-, अ, अप्लाई किया उससे से सारा क्वेश्चन हो जाएगा। ये under subscription के केस में हमेशा जितने से under subscription होता है उससे ही सारा क्वेश्चन होता है। तो इंटू फोर रुपीज़ के हिसाब से अलॉटमेंट मांगा गया था, तो ये रहा 7200, और 1800 इंटू तीन रुपये तो share capital के थे, और 1800 इंटू वन रुपीज़ सिक्योरिटी प्रीमियम का था, तो एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर और एटीन वन जा एटीन, सबसे लास्ट में टू सिक्योरिटी प्रीमियम के सामने अमाउंट आप देख रहे हैं। नरेशन में सिंपल जो आप करते हैं वो लिख देंगे, आप लिख देंगे बीइंग अलॉटमेंट मनी ड्यू, अगर ये भी लिख देते हैं इतना आगे नहीं लिखते तो भी चल जाएगा, इतने रुपये पे इतने सिक्योरिटी प्रीमियम इतना, ठीक है। फिर हम पैसा रिसीव करेंगे नंबर फोर्थ एंट्री में, क्या एंट्री बनेगी, bank account debit to share allotment. ये, ये हम पढ़ रहे थे कि 1800 share थे, चार रुपये से उसके अलॉटमेंट के थे, तो जितने से अलॉटमेंट ड्यू हुआ था उतने से सारा रिसीव करेंगे, विद प्रीमियम शामिल है इसमें, तो 7200 से एंट्रीज होंगी बीइंग अलॉटमेंट मनी रिसीव्ड। आगे देखिए फर्स्ट कॉल पे था तीन दो रुपये और इसकी मल्टीप्लाई 1800 से होएगी, तो फर्स्ट कॉल की एंट्री बनाते हैं हम, नंबर एंट्री नंबर 5 और एंट्री नंबर 6, दो एंट्री बनती है हमेशा, एप्लीकेशन की दो, अलॉटमेंट की दो, फर्स्ट कॉल की दो, सेकंड कॉल की दो, फाइनल कॉल, हर किसी की दो एंट्रीज बनती हैं, पहले ड्यू फिर रिसीव। तो share first call account debit to share capital being first call amount due, बस इतना भी लिख सकते हैं आप, डिटेल लिखना चाहते हैं लिख देना 1800 share पे टू रुपीज़ के हिसाब से, तो 1800 रुपीज़ share पे टू रुपीज़ के हिसाब से 3600 हुए, ये ड्यू हुआ, और यही अमाउंट रिसीव हुआ 1800 share पे टू रुपीज़ के हिसाब से आपको अमाउंट जो था वो आपका ड्यू हो गया, तो ये 3600 आ गया being, uh, first call money received, पहले ड्यू की दिस वन, फिर रिसीव की दिस वन, ठीक। नेक्स्ट देखिए फाइनल कॉल पे थे तीन रुपये, तीन into eighteen hundred, eighty, eighteen three जा फिफ्टी फोर हंड्रेड, तो ये एंट्री कितने से होगी, 5400 से होगी। देखिए क्या एंट्री बनाएंगे, share फर्स्ट कॉल और share फाइनल कॉल की। आ, ये 6 है एंट्री, 7 और 8, एंट्री नंबर 7, एंट्री नंबर 8। तो क्या एंट्री बनेगी देखिए, share final call, second call इसमें फाइनल कॉल है, तो share final call account debit to share capital, bank account debit to share final call. 1800 shares पे चार रुपये रिसीव हो गए, सॉरी तीन रुपये, 1800 पे तीन रुपये रिसीव हो गए दिस वन, और ऐसे 1800 शेयर्स पे थ्री रुपीज़ रिसीव हो गए, तो आपके 5400, 5400, 5400। पहले अमाउंट ड्यू की एंट्री बनाएंगे, being final call amount due और फिर being final call amount received. तो इसी के साथ ही क्वेश्चन खत्म होता है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैंने ओवर Subscription पे एक अलग वीडियो बनाई है, इसकी वीडियो के एंड में उसका आपका लिंक मिल जाएगा, आप उसको देख लीजिएगा। और मैंने सिक्योरिटी पेमेंट रिजर्व पे भी अलग वीडियो बना रखी है, उस पर भी आप देख लीजिएगा। इसको सारी सीक्वेंस से देखिए आप। मेरी एक रिक्वेस्ट है कि इस कंपनी के चैप्टर को जो स्पेशली बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, सारी videos video one, video two, video three, video four करके मैं डाल दूंगा, आप उसको सीक्वेंस से देखना, आपको सारा कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएगा। बहुत ही जल्दी calls in arrears, calls in advance के साथ मिलते हैं और share issued other than consideration other than cash vendors वाले क्वेश्चन के साथ मिलते हैं। फिर इसका लास्ट टॉपिक है प्रोरेटा अलॉटमेंट, तो उससे मिलेंगे। इसी के साथ आपका इस चैनल और इस वीडियो दोनों को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।